है आज हम लोग देखने वाले हैं एस बेसेज एंड शॉल्ट तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि टूटल अभी तक नोन कितने अज़ाने एलिमेंट हमारे पास है तो 15 different elements और यह 15 different elements बहुत सारे compound बनाते हैं बहुत सारे compound को अपन यहां पर यहां पर 3 parts में कतेगरईज करते हैं जिसको अपर बोलते हैं एसेड बेसेज एड़ तो देखिए यहां सबसे पर देखेंगे की डाय कैसा होता है तो इसके लिए नाम इसका है डाई ते Curl तो यहां पे क्या देखना है कि कलरिफ यहाँ पर चेंज होंगे जब भी योड़ करते हैं तो चाहलत पास प्रondlay यूज को भी जैटम Lizard हम लोग लोग फैनॉल फ्रेनेफ़ल recreate है दो इसके वारे में देखने वाले हैं कि कौन किस कलर में इंडिकेट करता है तो पहले यहां तक कॉपी करें फिर अपन देखते हैं कि सबके इंडिकेटर इंडिकेशन कैसे हैं तो हमारे पास Schuld बाद अपन देखना तो लेटमस कैसा होता है यह local indicator इसलिए क्योंकि यह से प्रिपेर किया जाता है कैसे यह प्रिपेर का याता है तो एक हम उनाम एक टाइप से हैं यह नेचरल इंडिकेटर बनाया जाते है तो इसको पीपर फॉर्म में रखाया जाता है यह सॉल्यूसन फॉर्में करें तो अगर हम लोग लिटमस पेपर पे या लिटमस सॉल्यूसन में डाल देंगे तो ब्लू लिटमस हो जाएगा रेड में ठीक है और बेसेज में बेसेज क्या करेंगे तो रेड लिटमस को क्या कर देंगे ब्लू कर देंगे तो एक और बार आती है कि रेड लिटमस को क्या करे तो ब्लू लिटमस को रेड कर सकता है और रेड लिटमस को ब्लू कर सकता है यह एसे और बेसेज के की यहां पर इंडिकेशन हम लोग को समझ में आ जाए ठीक है फिर अपन देखते हैं दूसरा आज़े अब अपर ने देख लिए लेट्मस देख लिया है ऑफन देखते हैं कि मिथाइल ओर दॉर्यों मिथाइल ओरेंज है फेनाइल क्या लिखा अपने पेनों ने यह कैसे होते हैं यह थे कटिक्ड़िक इंडिकेटrang में आता है यह क्रांपर और synthetic indicators के भी indications देखते हैं अपर कि कैसे कैसे होंगे तो methyl orange जिसका की natural color जो है वो orange color का होता है तो यह क्या करेगा कि यह change हो जाएगा change red in acid solution जब acid solution आप इसमें डालोगे तो यह red हो जाएगा और change to pink in basic solution basic solution में यह pink color जलता हो जाएगा और यहां पर देखिए यह कैसा होगा जब आप यहां पर डालोगे और यह pink में convert हो जाएगा जब आप यहां पर बेस जालोगे ठीक है उसके अलावा यहां पर क्या है कि turmeric भी जो है वो भी natural indicator होता है तो natural indicator किसके लिए होता है कि acid के लिए कोई indication नहीं देगा लेकिन अगर आप यहां पर बेस चालोगे तो यह क्या हो जाएगा टर्न हो जाएगा रेड में तो रेड में convert हो जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगी कि यह basic solution था एक और वहाँ natural indicator आता है यह भी natural indicators है दोनों तो रेड कबेज के एक्स्ट्रेक्ट अगर आप लोगे जो कि रेड कलर का होता है तो यह क्या होगा कि एक रेड में रेड में यह अगेन रहेगा और ग्रीन कलर में ग्रीन कलर का हो जाएगा जब आप इसमें बेस मिला होगे ठीक है तो यह कुछ थे indicators जो कि अबन die indicator के अंदर पर रहते हैं फिर अपन देखते हैं इसके अगे का है अभी जो नेक्स्ट टाइप का इंडिकेटर है वह है औल्फैक्टरी इंडिकेटर की का था होता है तो जैसा आपने देखा वह पे डाइडिकेटर में कि चलर के थो इंडिकेट किया है तरह यहां पर देखेंगे कि यह स्मेल के फूर इंडिकेट कि यह यह बेस है तो देखेंगे सबसे पहले पर इसमें कर लिए जिसको अगर हम लोग इसको बेस्ट में डाल दें तो क्या होगा उसका इसमेल अपन नहीं डिटेक्ट कर पाएंगे तो कोई चेंज नहीं होगा उसके ंपन है कि अपनी नहीं होगा इसको अपने ऊपनी आपने तो अगर यहाँ पर क्या करोंगे की आप अगर अपन दिया रहां देंगे वेनिला में तो उसका इस्मेल आपन डिटेंचन नहीं कर पाएंगे और अगर एव्छ गलते हैं तो स्सक्राइब कोई चेंज नहीं होगा तो ऑनने यह पर 2 टरफ के पढ़ लिया पहला हमने देख लिया थाखिग डाइंडिकेटर छ Courtney अपने आप सीये पड़ी एक नेचरल था जो क्या थे संथेक सबक्सक्राइब Frankie was रखिए या में या रखना दाल दो कोई चेल नहीं बेस डाल तो चेंज हो जाएगा चेंज हो के क्या होगा तो और इन दोरों में कोई चेंज नहीं होता है तो no change no change in acid याद रहेगा चेंज हमेशा किसमें होगा बेस डालने से चेंज होगा ठीक है तो यहां तक अपने देख लिया हम लोग इंडिकेटर खटम किये ओके